तो जी आज कल मेरा इंट्रेल्स जो है वो मिनी व्लोग में जादा हो गया है इजी रहता है, सिंपल रहता है, एंड शॉट रहता है तो मैं जा रही हूँ अभी अपनी सिस्टर विदी के साथ सदर मार्केट ये मैं आटो में धोलक हुआ के रास्ते होते हुए सदर मार्केट जा रही हूँ और मैं वहाँ जादा शूट भी नहीं कर पाई थी क्योंकि दिस मार्केट इस वेरी क्रावडेड एंड बजेज विद एक्टिविटी बहुत ही कंचेस्टेट मार्केट है यदि आप लोग भी कभी वहाँ विजिट करें तो अपने फोन, पर्स, एंड पॉकेट का अच्छे से ध्यान लखें आपको पता है सदर बजार इस दा लार्जेस्ट होलसेल मार्केट इन ओल डैली मैं क्यों गई थी मैं इसले गई थी मुझे अपने आर्ट & क्राप्ट से रिलेटेट सप्लाइज जो है महा से लेनी थी और बहुत ही मज़ा आया मेरा बॉर्न & जो जो है वो डैली का है लेकिन मैं खुद ही फर्स टाइम गई थी इस मार्केट में सोचो वहां आपको 10, 20, 50, 100 कहने का मतलब है कि रीजनेबल अमाउंट में आपको समान मिल जाता है लेकिन जो भी मिलेगा सब आपको होल सेल में मिलेगा कोई-कोई आजकर शॉपकीपर्स है जो एक दो चीजे भी देने लगे है अच्छा और एक बास अगर आपसे वहां बा नहीं हुई मेरा तो बारगेनिंग के नाम पर कच्रा ही हो गया था वहां पर हम लोग आफटरनून में गए थे क्योंकि मौसम बहुत सुहाव ना हुआ वा था बट एक दिन हम लोग मॉर्निंग में जाएंगे क्योंकि साथ बज़े से नौ बज़े तर जब शॉप्स बंध यहां पर पैटरी मार्केट लगती है और मैंने पैटरी मार्केट के बारे में यहां का बहुत सुना है मुझे तो बस आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड अपनी सप्लाइज ही लेनी थी तो इसलिए जो लोकेशन मैं बता दूँ जो में एंट्रेंस होता है सदर मार्केट का मैंने वहीं से ही एंट्री रिपली थी आटो वाले भाईया ने भी हमें वहीं ड्रॉप किया था एंट्रेंस पही और जाते टाइम भी हमें ऑटो एंट्रेंस से ही मिल गया था अच्छा ठीक है अब मिलूंगी बाद में टाटा और अपना ध्यान रखें स्टे हेल्दी बाबाई